Hello Friends, तो आज के मेरी वीडियो में आपको बताने वालों colors के बारे में कि उनकी क्या meaning होते हैं और वो आपकी personality को कैसे दिखाते हैं तो चले शुरू करते हैं मारी वीडियो को बिना कोई देरी के Color No.1 Red तो दोस्तो red color एक most common color है अगर आप अपने चारों तरफ देखोगे तो आपको red color बहुत ही असानी से दिख जाएगा तो red color दोस्तों denote करता है passion और drama को और अगर दोस्तों हम emotions पे हैं तो ये strong emotion को denote करता है जैसे anger या फिर love तो अगर दोस्तों आपका favorite red color है तो इस चीज़ से दोस्तों ये पता लगता है कि आप कोई भी काम कर सकते हैं आपको हर काम पसंद आता है और आपके बहुत strong emotions है Color No.2 Yellow तो yellow color दोस्तों denote करता है optimism और energy को तो energy को दोस्तों yellow से इसलिए relate किया गया है क्योंकि दोस्तों जो sun है वो होता तो white है पर हमें atmosphere के वज़े से yellow दिखता है और हमें दोस्तों sun sunlight देता है एक तरह से हमें energy देता है इसलिए energy को yellow color से relate किया गया है अगर आपका दोस्तों yellow favorite color है तो इसका मतलब है आप confidence से बहे हुए हो और आप हर बात को लेकर positive रहते हो Color No.3 Orange तो जैसा कि आपको बताया दोस्तों कि जो red और yellow का mixture होता है वही orange color होता है और इसलिए दोस्तों red और yellow दोनों की property उसमें होती है तो orange color दोस्तों denote करता है encouragement को मतलब अगर आपका ये favorite color है तो इसका मतलब है दोस्तों कि आप एक social type के इंसान हो मतलब आप हर वक्त किसी की मदद करना चाहते हो Color No.4 Green तो green color दोस्तों denote करता है growth और health को और दोस्तों ये चीज़ रिलेट की गई है हमारे nature से कि हमारे nature में जो plants है वो grow करते रहते हैं जब तक वो जिन्दा रहते हैं और उनका बहुत बड़ा role होता है हमारे health के उपर तो अगर जोस्तों green color आपका favorite color तो ये आपके बार में denote करता है कि आपको कोई ना कोई नई चीज को सीखने का चाह रहता है जैसे अगर आप कोई भी जगह गूमने जाते हैं तो उस जगह की history या फिर उस जगह का culture इस चीज में आपको बहुत ही इंट्रेस्ट रहता है color number five blue तो blue color दो डिनोट करता है calmness और trust को तो calmness को blue से इसलिए relate किया गया है क्योंकि दोस्तो blue color sky और sea से लिया गया है और अगर दोस्तो आपको यह जानने है कि sea और sky का जो color होता है वो blue ही को होता है तो आप यह वाली वीडियो मेरी जरूर देख आप इस आई बर्ण पर क्लिक करके आप इसको देख सकते हैं तो अभी आते हैं तो हमारे प्रेट के ओपर तो यह इसलिए relate किया गया है क्योंकि दोस्तो जो sea और sky होते हैं वो बहुत ही काम होते हैं उनको देखकर बहुत ही काम फिलिक आती है तो अगर दोस्तो blue color आपका favorite color तो यह आपके बारे में यह denote करता है कि आप एक trustable इनसान हो और आपको loyalty पसंद है मतलब आपको कभी भी किसी से गदारी नहीं करते हैं और आप एक काम इनसान हो मतलब आपको कोई भी offense मतलब लड़ाई जगड़ा नहीं पसंद हैता तो आज की वीडियो में दोस्तो मैंने आपको 5 colors बताए है red होता है strong emotion और passion के लिए yellow होता है energy और confidence के लिए orange होता है positive thinking के लिए green होता है growth और health के लिए और last blue होता है trust और loyalty के लिए तो दोस्तो और बहुत सारे colors है पर दोस्तो मैंने आज आपको एक major colors होते हैं हमारे surrounding में उनके बारे में बताया है comment करके जरूर बताना कि दोस्तो आपका फेवरेट color है तो आज की वीडियो बस इतना है दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like कर देना और subscribe जरूर करना ताकि ऐसी वीडियो आप और भी देख पहें तो मिलते हैं दोस्तो मेरे अगली वीडियो में तब तक के लिए दोस्तो बाई